Hey guys, welcome back in YouTube channel Niku Choudhary reaction. मैं हूं नताशा। वीडियो कुछ और बनाने जा रही थी जब भी मेरे सामने मनीषा की वीडियो आ गई। अब मनीषा की जो वीडियो आई है उसने इतने प्यार से कुछ लोगों से रिक्वेस्ट की है, तो भाई हमें तो वो चीज़ें माननी ही पड़ेगी, क्योंकि यार मुझे मनीषा इनोसेंट लगती है और मैं उसकी बात मान लेती हूँ। मतलब मैं यही कहती हूँ कि अगर आप Reaction भी दे रहे हो, अगर आप अपना थॉट भी रख रहे हो और आपको ऐसा लग रहा है कि सामने वाला आपको आपकी चीज़ों से एग्री नहीं है, देखिए एग्री करने का और डिसएग्री करने का एक अलग चीज़ें होती है, एक तरीका होता है। एक तो होता है सामने वाला इंसान तड़ी में आपको आकर बोले कि तुम ये हो वो हो, मतलब गलत तरीके से बोले। एक होता है कि भाई प्यार से समझाए। तो यहाँ पर अगर कोई तड़ी से बोलता है तो वो चीज़ें देख के गुस्सा आता है उस पर कि भाई हमारा काम है Reaction देना, हम Reaction दे रहे हैं, आपकी गलत चीज़ों को अगर हम बोल रहे हैं तो हम लोग कहीं ना कहीं तो आपको सपोर्ट भी किया होगा, लेकिन आपने वो चीज़ें नहीं सुनी और आप सीधा नेगेटिव चीज़ों को देखकर, जो गलतियां निकाली है उनको देखकर आप रिएक्ट कर दे और कुछ भी बोल दे, तो वो होता है थोड़ा सा गुस्सा फिर आता ही है। उससे बोलेगा इंसान की भाई घमंड छलक रहा है, ठीक है। जैसे जो Sachin की वीडियो आई थी वो समझ में ही नहीं आ रहा था कहना क्या चाहते हैं, पर उनको कुछ रिएक्शंस बुरे लगे थे, उनको कमेंट सेक्शन में जो चीज़ें थी वो बुरी लगी थी, इसलिए उन्होंने इस तरीके से रिएक्ट किया, जो कि ऐसा लग रहा था कि घमंड है। साफ मैं ये बोलूँगी वो वहाँ पर घमंड लग रहा था। लेकिन वहीं पर अब आए दूसरी बात मनीषा की, तो ये होता है तरीका लोगों से अपनी बातें रखने का। अगर Reaction चैनल वाले प्यार से अपनी बातें कुछ रख रहे हैं, Reaction चैनल वाले आपको किसी चीज़ का घमंड तो नहीं दिखा रहे हैं, Reaction चैनल वाले गंदा तो नहीं बोल रहे हैं, वो अपनी बातों को रख रहे हैं, तो आप भी इस तरीके से अपनी बातों को रख सकते हैं जैसे मनीषा ने रखा। मनीषा ने काफ़ी प्यार से अपनी बातों को रखा है। हालांकि देखिए दोनों हस्बैंड वाइफ का कंपेयर मैं नहीं कर रही हूँ और मैं ये नहीं कह रही हूँ कि भाई ये सही है ये गलत है, लेकिन बातें रखने का जो दोनों का तरीका है वो इतना ज़्यादा डिफरेंस है कि भाई मनीषा के तरीकों को मानने, मानना ही पड़ेगा कि कितने प्यार से उसने लोगों को समझाया। उसने सीधा ये कहा है कि भाई मेरे हस्बैंड को अगर आप बुरा बोलोगे और मुझे अच्छा बोलोगे तो मुझे ये चीज़ें अच्छी नहीं लगेगी। तो ऑब्वियस सी बात है ये कोई भी वाइफ को वो चीज़ें अच्छी नहीं लगेगी। साथ में एक और चीज़ें कही है कि अब हमारे बीच में सब कुछ सही हो रहा है, तो, तो देखिए ये चीज़ें तो एक्सेप्ट कर ली है मनीषा ने भी कि चीज़ें पहले ख़राब थी, अब वो चीज़ें सही हो रही है। तो मेरे ख्याल से अगर वो चीज़ें सही हो रही है तो इन चीज़ों को टारगेट करके कि नहीं ये सही, सिर्फ ये ही सही है, बेचारी मनीषा का यूज़ हो रहा है, ये हो रहा है, मनीषा कोई दूध पीती बच्ची नहीं है जिसका कोई यूज़ कर लेगा या कुछ भी कर लेगा। इतनी समझ मनीषा में होनी चाहिए, वो वाइफ है उनकी, और वो ही देखिए हस्बैंड वाइफ का रिश्ता ऐसा होता है कि दोनों को साथ चलना पड़ता है, चलना भी चाहिए।
तो अगर ये लोग साथ दे रहे हैं एक दूसरे का तो पॉजिटिव रहो यार, ठीक है। अगर इनके रिश्ते सुधर रहे हैं तो इनके रिश्ते पर कंपैरिजन मत करो कि भाई ये सही है ये गलत है, वो चीज़ें थोड़ी सी यहाँ पर नेगेटिव चली जाती हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं जो फंक्शन हुआ है जिसके बारे में जो है अभी इनको बुरा लगा है, मनीषा को बुरा लगा है, Sachin को बुरा लगा है, क्योंकि कुछ लोगों ने इनके फंक्शंस पे जो फंक्शन हुए हैं उस पर उंगलियां उठा दी। देखिए उंगलियां लोग नहीं उठाते, लेकिन क्या हुआ कि वो वीडियो जब आपकी चल रही थी आपने घमंड में आके एक चोट डाली, जिसको घमंड ही बोलेंगे, कि लोगों ने बहुत कोशिश की खींचने की, ये करने की। तो अगर आप कोई गलती सोशल मीडिया पर कर रहे हो, आपकी Family Controversy हुई तब आपको टारगेट किया गया, आपकी दूसरे Youtuber से Controversy हुई तब टारगेट किया गया, दोनों को टारगेट किया गया था। जब आपकी Family की Controversy थी तब भी दोनों को टारगेट किया गया था, आप अकेले वहाँ टारगेट नहीं हुए थे। उसके बाद में आपका जो भी अभी मैटर हुआ है भाई बहन को लेकर, उस चीज़ पे भी दोनों को टारगेट किया गया, आपको अकेले तो टारगेट नहीं किया गया था। तो उस पर लोग यही तो सवाल पूछ रहे थे कि भाई अगर आपने अपने लिए हमेशा इतना Stand लिया है तो आप यहाँ पर इन चीज़ों पर एक बार बोलकर चुप क्यों हो गए? अगर आपको किसी Reaction channel वाले की या किसी की बात बुरी लगी है तो आप उस पर एक्शन क्यों नहीं लेते? क्योंकि एक मिसाल बन जाती है कि भाई कुछ भी कर लो तुम, तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ेगा। तो इस वजह से लोग ये चाहते थे कि आप एक अच्छी तरीके से एक्शन लें या फिर आप अच्छी तरीके से समझाएं इन चीज़ों को। लेकिन आपने क्या करा, आप अपनी एक चीज़ रखकर और आप निकल लिए इन चीज़ों से। बाकी तो लोग लड़ते रहे या बढ़ते रहे, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो वही चीज़ों का पॉइंट आउट यहाँ लोग कर रहे थे। अब आपका जो फंक्शन था उस पर जब तक कोई भी ना तो Reaction वीडियो बनी थी, ना ही तो कोई गलत बोल रहा था। हाँ, कमेंट सेक्शन में कुछ चीज़ें ज़रूर थी, लेकिन आपका जो बोलने का लहजा था ना, उससे साफ ये लग रहा था कि आपको बहुत ज़्यादा इस चीज़ का घमंड है कि आपकी वीडियो ट्रेंडिंग पर आ गई। ठीक है, इंसान को खुशी होती है, लेकिन खुशी और घमंड में फ़र्क होता है। इसके साथ साथ आपने दूसरे लोगों को बिना मतलब सुना दी जो कि उस चीज़ के लिए बोल भी नहीं रहे थे। बल्कि मैं आपको बता देती हूँ कि आपकी उस फंक्शन के लिए लोग तारीफ़ कर रहे थे कि चलिए कुछ अच्छा है, अच्छा लग रहा है, मनीषा कितनी ज़्यादा खुश है। लेकिन अगर उस चीज़ में अगर दस चीज़ों की तारीफ़ हो रही है कि चलो भाई इतना सोचा है, इतना उसके लिए करे, दस चीज़ों की तारीफ़ हो रही है, तो जो इंसान को चीज़ें बुरी लगी अगर उस पर बोल दिया, अगर आपके कमेंट सेक्शन में कुछ चीज़ें आ रही थी, बहुत सारे पॉइंट आउट उठ रहे थे, उन चीज़ों को बोल दिया, तो उन चीज़ों पर इतनी तकलीफ होना नहीं चाहिए। आप खुद सोशल मीडिया पर हैं, आपको पता है कि सोशल मीडिया पर अगर आप आएंगे तो आपकी तारीफ भी होगी और आपकी गलत चीज़ों को भी बोला जाएगा। तो थोड़ा सा इसका ना आदी हो जाइए। आप अभी इस चीज़ के आदी नहीं हैं, आपको सिर्फ तारीफ सुननी होती है जो कि पॉसिबल नहीं होता। अगर आप कहीं गलती करेंगे तो उनको भी बोला जाएगा, अगर आप कहीं सही होंगे तो उनको भी बोला जाएगा। अब आपको एक बात बताती हूँ मैं, जो लोग वीडियो देख रहे हैं। मैंने पिछली वीडियो में इनका और neha का सपोर्ट किया था कि क्यों भाई, क्यों इतना गंदा बोला जा रहा है। उस वीडियो पे इन्हीं के फैन बिना मतलब आकर मुझे इतना गंदा बोल के गए, इतना गंदा बोल के गए। तो मैंने ये चेक वगैरह सब कुछ करवाया तो वो एक टेंथ की लड़की की आईडी मिली। अब ये बताइए टेंथ की लड़की पर क्या तो मैं एक्शन ले लूँ, क्योंकि उसकी लैंग्वेज ही इतनी ज़्यादा गंदी थी कि मुझ इंसान का को प्रॉब्लम हो जाती है। तो बोल, और बहुत से लोग बोलते हैं कि आपने यहाँ गलत बोला, तो वो चीज़ें बुरी नहीं लगती, लेकिन आपका बोलने का तरीका अब सही या गलत होना चाहिए कि आप किस तरीके से लोगों को बोल रहे हैं। अब इन चीज़ों को अगर आप सोशल मीडिया पर, आपको पता है आपको सोशल मीडिया पर काम करना है, आपको हर तरफ से तारीफ़ नहीं मिलेगी, तो इन चीज़ों के भी थोड़े आदी हो जाइए। अगर आप तारीफ़ के आदी है तो थोड़ा सा आप अपने आप को ये भी देखिए कि आप गलती कर रहे हैं, तो उन चीज़ों के लिए आपको सुनना भी पड़ेगा। दूसरी चीज़ आते हैं यहाँ पर कि गाड़ी भी एक बहुत बड़ा बवाल मच गई थी कि गाड़ी गंदी है, गाड़ी गंदी है। तो उस चीज़ पर भी अगर किसी ने कह दे कि भाई गाड़ी गंदी थी उसको आप साफ़ कर सकते थे, तो आपका रिप्लाई कितनी बुरी तरीके से आया है। आप खुद अपनी वीडियो को अगर देखेंगे तो समझ सकेंगे। आपने सिर्फ वहाँ पर घमंड में रिप्लाई दिया है कि जिनके पास नहीं होती, आपको पता है किसके पास है या नहीं है। भाई अगर आपने इतना बड़ा फंक्शन किया है, चलिए आप बोल रहे हैं गाड़ी बिजी थी या कुछ थी, आपको टाइम नहीं मिला, ये नहीं मिला, वो नहीं मिला, लेकिन आपको ये चीज़ें समझनी चाहिए कि आपको टाइम नहीं मिला, आप नहीं कर पाए, वो आप जानते हैं, लेकिन लोगों को जो दिख रहा है वो उस चीज़ पर रिएक्ट करेंगे। आपके जो टाइटल था वो था ग्रैंड एंट्री। आज तक जितनी भी सोशल मीडिया पर ग्रैंड एंट्री हुई है या कुछ भी इस तरह दिखाया गया, किसी की गाड़ी इस तरीके से नहीं देखी गई, तो लोगों को उस चीज़ की आदत नहीं थी। तो लोगों ने पॉइंट आउट इसलिए किया क्योंकि वो चीज़ वहाँ अटपटी लगी है। आपको ये चीज़ समझना चाहिए कि वहाँ पर वो चीज़ अटपटी थी तो उसके ऊपर यहाँ पर बोल दिया किसी ने कि भाई ये चीज़ें अजीब लग रही थी, तो उस पर भी आपने किसी को कितनी गंदी तरीके से रिप्लाई दिया है। तो ये चीज़ें भी थोड़ी सोचने समझने की है कि भाई ठीक है, आपको अगर कोई चीज़ बुरी लगती है, आपको कुछ बोला जाता है, आप उस पर पॉइंट आउट करो, उस पर जवाब दो, लेकिन फिर आप जिस तरीके से जवाब देते हो तो फिर आपको भी उस चीज़ का आदी हो जाना चाहिए कि उसी तरीके से आपसे सवाल पूछे जाएंगे, उसी तरीके से आपसे बोला जाएगा। तो चलिए लास्ट में बात करूंगी मैं मनीषा की। तो मनीषा की जो वीडियो आई है उसके हिसाब से मनीषा जो चाहती हैं कि भाई बस उनकी तारीफ़ हो, उनकी कुछ गलत चीज़ों को ना दिखाया जाए, तो, तो देखिए ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर कल चीज़ें होंगी तो वो भी दिखाई जाएगी, तारीफ़ होगी तो वो भी दिखाई जाएगी। हाँ, अगर आपको प्रॉब्लम है इस चीज़ से तो आप लोगों को साफ ही बोल दीजिएगा कि भाई हमारे लिए वीडियो ना बनाएं, क्योंकि वो आपका, अ, जो है हक है कि आप अगर बोलते हैं हमारे लिए वीडियो ना बनाए तो फिर लोग वीडियो बनाना छोड़ देंगे, जैसे कि neha के लिए छोड़ दिया। तो चलिए हम करते हैं वीडियो को एंड, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.